मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। मैं हूं history hunter और आपके सामने अपनी कलेक्शन में से बहुत ही अद्भुत पुरानी चीज़ें लेके आता हूं। आज मैं आपको एक मेडल दिखाने वाला हूं और ये मेडल जो है Indian Independence Medal के नाम से जाना जाता है। मैं इसकी कॉस्ट आपको बिल्कुल लास्ट में बताऊंगा क्योंकि मैंने देखा है कि जो है मेरे सब्सक्राइबर्स जो हैं वो ज़्यादा इंटरेस्टेड रहते हैं कि ये कितने रुपए का है, तो पूरी वीडियो देखना। ये जो है मेडल Indian Independence Medal के नाम से जाना जाता है। अब आप अगर इसे देख रहे हो तो इस पे देखो क्राउन भी है ऊपर। ये जो क्राउन है this symbolises the British rule, और ये जो चक्र है ये हमारी इंडिपेंडेंस को सिंबलाइज करता है। अब क्या है कि ये एकमात्र ऐसा मेडल है जिसके ऊपर जो है किंग जॉर्ज सिक्स का जो है ये मुकुट लगा हुआ है, प्लस और इसके नीचे भारत का जो है इंडिपेंडेंस का चक्र है। अब आप देख सकते हो इसमें जॉर्ज सिक्स लिखा है और इसमें ये ऑर्डर लिखा है कि रॉयल वारंट जो 21 जुलाई 1948 को आ, के एक वारंट मतलब ऑर्डर से निकला था ये मेडल। और पीछे की तरफ देखिए इस पर अशोक चक्र कितना सुंदर एम्ब्रॉस हुआ हुआ है, Indian Independence 15 August 1947। तो ये जो है एक कॉमेमोरेटिव मेडल है और जिस जिसने भी ब्रिटिश आर्मी में वर्ल्ड वॉर टू के दौरान आर्म्ड फोर्सेस में लड़े थे जो जो लोग, जो जो सिपाही, उनको ये दिया गया था। और यही सेम मेडल जो है इंडियंस को भी दिया गया था और यही सेम मेडल जो है ब्रिटिशर्स को भी दिया गया था। तो आप अगर इसके नीचे देखो, जैसे मैंने आपको पिछली वीडियोस में बताया था कि नेम्ड और अननेम्ड दो टाइप के Medals होते हैं, ये नेम्ड मेडल है। और अगर आप इस पर पढ़ सकते हो तो आपको बहुत ही अच्छी तरह दिखेगा कि इस पर लिखा हुआ है बतन सिंह। ये देखिए बतन सिंह लिखा हुआ है, आर्टिलरी लिखा हुआ है और प्लस उसकी प्रॉपर डिवीज़न और पूरी इसकी इंफॉर्मेशन दी गई है इस मेडल में। आप देखो ये रहा बतन सिंह। तो अब ये मेडल का मेरे पास ऊपर का जो बैंड होता है या रिबन जिसे बोलते हैं वो नहीं है, बट ये बहुत ही इमैक्यूलेट कंडीशन में है। इसका करीबन I think orange के ऑरेंज कलर के जैसा कुछ रिबन है इस पर। तो अगर हम इसकी कॉस्ट की बात करें तो ये मेडल करीबन दस हज़ार रुपये का आज इंटरनेशनल मार्केट में है। कलेक्टर्स इसके लिए दस हज़ार रुपये तक देने की क्षमता रखते हैं। और कंडीशन, बाकी कंडीशन के ऊपर होता है, क्योंकि Medals में कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है, वो घिसा नहीं होना चाहिए और प्रॉपर होना चाहिए। और हाँ, अगर इसका वो जिस रिबन की मैं बात कर रहा हूँ वो रिबन भी होता तो इसकी वैल्यू कहीं ना कहीं कुछ ज़्यादा होती। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी और ऐसे ही मैं आपको बहुत सारी चीज़ें दिखाऊंगा, क्योंकि मेरे पास हज़ारों चीज़ें हैं हिस्ट्री की। और बल्कि ये महीना तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, ये महीना और आगे वाला महीना भी, क्योंकि आ, पहली वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जिसे अट्ठारह सौ सत्तावन की लड़ाई बोलते हैं वो भी अभी शुरू हो जाएगी अगले महीने से, तो उससे भी रिलेटेड मैं काफ़ी चीज़ें पोस्ट करने वाला हूँ। तो अगर आपने चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करो और पुरानी हिस्ट्री की नायाब और बेशकीमती चीज़ों का आनंद उठाओ। Thank you for watching.